Chicken patties की एक मज़ेदार रेसिपी आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसको आप पफ पेस्ट्री के बग़ैर बना सकते हैं। पफ पेस्ट्री के बग़ैर बहुत ही ज़्यादा आसानी से चिकन पैटीज़ बनते हैं। तो इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक बाउल लेना होगा। इसमें आप 2 कप जितना मैदा डाल दें। मैदे में आप हाफ़ टी स्पून जितना नमक ऐड कर दें, हाफ़ टी स्पून जितनी शुगर। अब इसमें half teaspoon baking powder add करना होगा। 2 टेबल स्पून इसमें ऑयल ऐड कर दें और हाफ़ टी स्पून विनेगर ऐड करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड करते जाएं और इसकी आप परफेक्ट डो बना दें। इसके लिए आपको नीम गर्म पानी इस्तेमाल करना होगा। जब इस तरह की डो बन जाए तब आप इसमें 1 tablespoon melted butter add कर दें और डो को अच्छी तरीके से आपको गूंदना होगा। जब आप इसकी परफेक्ट डो बनाएंगे तो आपके पैटीज़ जो हैं वो अच्छी तरीके से बनेंगे। काउंटर पे अच्छी इस तरह आपको गूंदना होगा 5 मिनट तक। अब ये अच्छी तरीके से बन चुका है। बाउल में थोड़ा सा ऑयल लगाने के बाद इसके ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल लगा दें और 20 से 25 मिनट के लिए इसे कवर कर कर छोड़ दें। स्टफिंग बनाने के लिए पैन में थोड़ा सा ऑयल डालें। एक छोटा सा बारीक कटा हुआ प्याज इसमें ऐड करना होगा। 2 से 3 मिनट तक प्याज को लो फ्लेम पे पकाएं। जब प्याज सॉफ्ट हो जाए तब इसमें चिकन का कीमा ऐड कर दें। चिकन के कीमे को तब तक पकाएं जब तक इसका कलर चेंज हो जाए। एक छोटा सा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, हाफ टी स्पून नमक, half teaspoon chilli flakes, half teaspoon काली मिर्च का पाउडर, सोया सॉस, विनीगर और चिली सॉस ऐड करने थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर दें। मज़ेदार स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। इसे एक साइड पर रख दें। आटे को रखे हुए 25 मिनट हो चुके हैं। इसका कवर हटा दें। अब इसके आपको 2 पीस करने होंगे क्योंकि 2 तरह के पैटीज़ मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। सबसे पहले आपको एक पीस का पेड़ा बनाना होगा। जो दूसरा पीस था उसके आपको छोटे से 5 पेड़े बनाने होंगे और इसे आप 5 मिनट के लिए कवर करके छोड़ दें। सबसे पहले आपको बड़ा वाला पेड़ा उठाना होगा। हल्का सा काउंटर पे मैदा डस्ट करने के बाद बेलन की मदद से इसे आप बेल दें। जितना हो सके आप इसे बेल दें क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पतली लेयर वाला पैटीज़ आपको बनाना होगा। बिल्कुल पतला करके मैंने इसे बेल दिया है। अब इसके ऊपर आपको मेल्टेड बटर लगाना होगा। अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप इसमें मेल्टेड घी भी लगा सकते हैं। इससे ये होगा कि इसमें लेयर्स आएंगी और क्रिस्पी पैटीज़ बनकर तैयार होगी। अच्छे तरीके से बटर लगाने के बाद इसको इस तरह फोल्ड करें जैसे हम पफ पेस्ट्री की शीट बनाते हैं, बिल्कुल इसी तरह इसकी शीट बनानी होगी। लेकिन पफ पेस्ट्री घी का मैंने इस्तेमाल नहीं किया है। इसको इस तरह फोल्ड करने के बाद इस तरह आपको इसके ऊपर घी लगाना होगा या बटर लगाएं और इसे फोल्ड कर दें। अब इसे आप किसी भी रैप में बंद कर कर 5 से 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें। अगर मौसम ठंडा है तो इसे बाहर भी आप रख सकते हैं। 5 मिनट के बाद मैंने फिर से बाहर निकाल दिया है। फिर से हल्का सा मैदा डस्ट करने के बाद इसको आप बेल दें। जितना बड़ा हो सके उस तरह बेलने के बाद इसके ऊपर आपको मेल्टेड बटर लगाना होगा और इसे फोल्ड करें जिस तरह पहले फोल्ड किया था।
दो तरह आपको इसको फ्रिज में रखना होगा और इसे 5 से 10 मिनट के लिए रेस्ट देनी होगी। इससे ये होगा कि जब ये ओवन में बेक होंगे तब अच्छी तरीके से इसमें लेयर्स आएंगे। दूसरी मरतबा मैंने इसे फ्रिज में से बाहर निकाला है। अब ये परफेक्ट तरीके से बनने के लिए तैयार हो चुकी है। पिज़्ज़ा कटर की मदद से मैं इसके पीस कट कर दूंगी और जो स्टफिंग मैंने बनाई थी वो इसके बीच में रख दूंगी और मोज़रेला चीज़ इसके ऊपर रखने के बाद इसको आप इस तरह फोल्ड करें जिस तरह मैं कर रही हूँ। परफेक्ट और मज़ेदार पैटीज़ बनकर तैयार हो जाएंगे। जो लास्ट वाले पीस बचे हैं इसको आप इस तरह फोल्ड कर सकते हैं। जब ये राइज होंगे तब आप इनका फाइनल लुक देखिएगा। तमाम पैटीज़ मैंने बना दिए हैं और जो 5 मैंने छोटे से पेड़े बनाए थे ये बहुत ही ज़्यादा आसानी से बनते हैं। इसको आप इस तरह बेल दें और ब्रश की मदद से इसके ऊपर आप बटर लगा दें। बटर लगाने के बाद इसको इस तरह फोल्ड करें जिस तरह मैं कर रही हूँ। ये मिनी समोसा पैटीज़ बहुत ही ज़्यादा आसानी से बन जाते हैं। इसके ऊपर फिर से आपको बेलन चलाना होगा और स्टफिंग रखने के बाद आप इसको इस तरह फोल्ड करें जिस तरह मैं फोल्ड कर रही हूँ। मिनी और बहुत ही ज़्यादा लुक वाइज अच्छे दिखने वाले समोसा पैटीज़ बनकर तैयार हो जाएंगे। तमाम पैटीज़ को मैंने बेकिंग ट्रे पर रख दिया है। अब इसको आपको छुरी की मदद से थोड़ा सा कट लगाना होगा और इसके ऊपर कलौंजी लगा दे। एक मैंने अंडा लिया है, अंडे में थोड़ा सा मिल्क ऐड कर दूंगी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दूंगी। ये अंडा जो है वो आप ब्रश की मदद से इसके ऊपर अप्लाई कर दें और लुक वाइज बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है कलर पैटीज़ का। जो साइड वाले पैटीज़ हैं इसके ऊपर मैं मोज़रेला चीज़ रख दूँगी, कुछ वेजेस रख दूँगी। मैंने इसे बेक किया है 35 मिनट्स के 120 के टेम्परेचर पर और इसका फाइनल लुक आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट और मज़ेदार पैटीज़ बनकर तैयार हो चुके हैं। इसकी फाइनल लुक मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्रिस्पी और मज़ेदार पैटीज़ बहुत ही ज़्यादा आसानी से बनकर तैयार हो जाते हैं। इसको आप पफ पेस्ट्री के बगैर बना सकते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आए तो मेरे पेज को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें। चीज़ से भरे हुए मज़ेदार पैटीज़ बनकर तैयार हो चुके हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा आसानी से मैंने आपको घर में बनाना सिखाए हैं।